Zaika India ka YouTube channel पर आपका स्वागत है। ठंडी का मौसम हो और गाजर का हलवा ना बने, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। इसलिए आज हम आपके लिए लेकर आए हैं बहुत ही आसानी से बनने वाले गाजर के हलवे की रेसिपी। तो चलिए शुरू करते हैं।
बस।
तो हलवा बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक किलो गाजर ली है और गाजर को छील कर पानी से अच्छी तरह धोने के बाद हमने इसे ग्रेटर से ग्रेट कर लिया है। अब एक पैन में पाँच से छः टेबलस्पून देसी घी ऐड करके घी को अच्छे से गर्म कर लेंगे। घी गर्म होने के बाद हमने जो गाजर कद्दूकस करके रखी हुई है वो इसमें ऐड कर देंगे। और अब हमें गैस की फ्लेम को हाई कर देना है और हाई फ्लेम पर लगातार चलाते हुए हम गाजर की घी में अच्छे से भुनाई कर लेंगे। तो तकरीबन पाँच मिनट के लिए हम इसकी भुनाई करेंगे। तो देखिए यहाँ पर इसे लगातार चलाते हुए हमने पाँच से सात मिनट के लिए भून लिया है। इस स्टेज पर हम इसमें दूध ऐड करेंगे। तो यहाँ पर हमने एक कप यानी कि 200 ml दूध ऐड कर दिया। इसे अच्छे से मिला लेंगे और गाजर को हम दूध के साथ पकने देंगे। तो अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद हम इसे कवर कर देंगे और बीच-बीच में इसे चेक करते रहेंगे क्योंकि हमें इसे कवर करके 20 से 25 मिनट के लिए पकाना है। तो देखिए हमने इसे लो फ्लेम पर 20 से 25 मिनट के लिए पका लिया है और बीच-बीच में हमने इसे दो से तीन बार चला लिया था और इस स्टेज पर हम इसे एक बार और चला लेंगे। और इस स्टेज पर हम इसमें खोया यानी कि मावा ऐड कर देंगे। तो एक किलो गाजर के लिए हमने यहाँ पर 200 ग्राम मावा लिया और मावे को हमने कद्दूकस कर लिया है। मिला लेंगे और गाजर के साथ मावे को दो से तीन मिनट के लिए और भून लेंगे। देखिए हमने यहाँ पर मावे को भून कर ऐड नहीं किया है। अगर आप चाहें तो मावे को भून कर भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन जब आप इसमें भुना हुआ मावा ऐड करेंगे तो चीनी ऐड करने के बाद उसे ऐड कीजिएगा। तो देखिए मावे के मेल्ट होने तक हमने इसे दो से तीन मिनट तक और भून लिया। इस स्टेज पर हम इसमें चीनी ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर हम एक कप चीनी ऐड कर रहे हैं। तो हलवे में चीनी कितनी ऐड करनी है वो गाजर की क्वालिटी पर भी डिपेंड करता है, क्योंकि हम हलवे को मावे के साथ बना रहे हैं तो हमने चीनी की क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा ही रखी है। और आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी चीनी की क्वांटिटी मेज़र कर सकते हैं। तो इसे अच्छे से मिला लेंगे और इस स्टेज पर हलवे को बढ़िया सा कलर देने के लिए हम इसमें थोड़ा सा रेड फूड कलर भी ऐड करेंगे। फूड कलर यहाँ पर बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप ना ऐड करना चाहें तो स्किप कर दें।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि चीनी मेल्ट हो चुकी है और इस स्टेज पर हम गैस की फ्लेम को हाई कर देंगे और लगातार चलाते हुए हाई फ्लेम पर हलवे की अच्छे से भुनाई कर लेंगे। हलवे की जितने अच्छे से भुनाई करेंगे उतना ही बढ़िया हलवा बनकर तैयार होगा। तो बस थोड़ी सी और भुनाई कर लेंगे इसकी। तो चीनी ऐड करने के बाद हमने इसे हाई फ्लेम पर 10 मिनट के लिए और भून लिया और अब हम इसमें हाफ़ टी स्पून इलायची पाउडर ऐड कर देंगे और साथ ही में ऐड कर देंगे दो tablespoon dry fruits. Dry fruits आप अपनी पसंद के हिसाब से कोई से भी ऐड कर सकते हैं। इसे अच्छे से मिला लेंगे और एक से दो मिनट के लिए और पकाएंगे। तो ड्राई फ्रूट्स और इलायची पाउडर ऐड करने के बाद हमने इसे एक से दो मिनट के लिए और पका लिया और अब हमारा हलवा सर्व करने के लिए बिल्कुल तैयार है। ये देखिए कितना परफेक्ट gajar ka halwa बनकर तैयार हुआ है। हलवे को सर्व करने के बाद हम इसमें गार्निशिंग के लिए थोड़े से ड्राई फ्रूट्स और ऐड कर देंगे। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं। फिर मिलेंगे Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।